आज मैं आप लोग के साथ में सहर करने वाली हूँ एक 10 मिनिट्स फेस्टिब मेकप लूक जो की मैंने 10 मिनिट्स के अंदर क्रिएड किया है आप लोगों को अच्छा लगेगा एंद मैंने इसको अपने सावित्री पुजा में मेकप लूक क्रिएड किया था बट मैं फोटो ले नहीं पाई एंद इसके लिए इसको रिक्रिएड किया है मैंने चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने मौशराइजिंग के लिए अपने फेस पर गुडवाइप्स का औरगन फेशल ओयल यूज किया है यह एक बहुत ही अच्छा मतलब फेशल ओयल है यह आपके फेस को इंस्टंटली ब्राइटन अप कर दिता है यह अच्छा मेरे फेस पर एक ग्लो सा देखेंगे इसका बस वान तू टू ड्रप यूज करना है एंड इसको दो से तीन मिंट के लिए छोड़ दे रहा है ताकि यह पूरा एब्जॉब हो जाए मेरे स्किन पर एंड इससे क्या होगा कि हमारा स्किन पर जो हम लोग मेक अप य अच्छे से अपने फेस पर एपलाई कर लूगी एंड इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूगी एंड इसको पांच मिंट के रिए छोड़ दूगी ताकि यह पूरा अब्जॉब हो जाए मेरे स्किन पर एंड उसके बाद हम हमारा मेक अप लुक स्टार्ड करेंगे तो यहां का टाइम है एंड क्योंकि यह दिन का लुक है एंड मुझे इतना कुछ मतलब हेवी सा यूज नहीं करना है इसलिए मैं इसका छोटा सा एमाउंट लेके डॉंड करूंगी एंड उसके बाद अपने एक ब्लेंडिंग ब्रस के हैल्प से इसको अच्छे से अपलाई करूंग जहां पर मेरा फेस में थोड़ा डाक स्पोर्ट्स वगेरा है जोकी मतलब आइस के राउंड है और नेक में है और मैं माउट के राउंड यूज करना इससे भूल गई तो आपको अपने जहां जहां पि डार्क स्पॉर्ट्स वगे रहे हैं उसको वहां पे ले यूज़ करना है और इसको अच्छी से ब्लेंड कर लेना है उसके बाद हम अपनी फेस को अच्छे से सेट कर लेंगे विधे कॉम्पाक पाउडर मैं यहां पर स्टेक वकी का कॉम्पाक पाउडर ले रही हूँ और मैं सारे प्रोडक्स के नेम नीचे डिस्कुप्शन बॉक्स में डाल दूगी और मुझे अगर मिलेगा तो उसका लिक भी डाल दूगी आप उसे चेट जरूर कर लेना मैं इसको अच्छे से अपने ब्रेस के हेल्प से अपने फेस को सेट कर लूँगी यह हो गया मेरा फेस पूरा सेट और इसके बाद आइस की बारी है मैं यहाँ पे ब्लू कलर का लाइनर यूज़ कर रही हूँ यह है स्टेक वरकी का ब्लू कलर का लाइनर क्योंकि यह फिस्टिव लुक है इसलिए मैंने यहाँ पे ब्लू कलर का लाइनर यूज़ किया है आप या तो ग्रेन कलर के आए या फिर स्टेक और की का बहुत सारा colors available हैं आप इसमें से कोई भी use कर सकते हैं and color eyeliner सो सारे brand के ही बहुत ही अच्छे है अप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अपने eyes के one side का liner draw कर लिया है and sorry guys मैं camera को देखके नहीं कर पा रही हूँ and इसलिए मैं अपने mirror को देखके ही उसका liner draw कर रही हूँ next से मैं क्या करूंगी एक mirror लेके side में उससे दिखाने की कोसिस करूंगी and यह हो गया मैंने अपने दोनों side में liner draw कर लिया है मैं कोई wing liner नहीं बना रही हूँ बस मैं मतलब normal side liner draw करूंगी क्योंकि मुझे लगता है मेरे पर ज्यादा wing बला अच्छा नहीं लगता है and यह हो गया मेरा liner मैंने draw कर लिया है उसके बाद eye makeup के लिए मैंने यहां पर comfort zone palette from the wet and wild eye shadow उससे लिया है and उसका एक transition कर ला लेकि अपनी crease में उसको अच्छे से place करूंगी and उसको अच्छे से apply करूंगी and blend कर लूंगी अच्छे से आपको मेरे दोनों side की eyes में color का difference पता चल रहा होगा यह transition colors को लेकि अच्छे से blend करना है आपको उसके बाद हमको desired color जो होता है उसको apply करना है मैं eye makeup भी बहुत ही minimal and simple वाला रखूंगी यहां पर क्योंकि यह daytime का look है and इतना गर्मी में मुझे जादा कुछ dramatic नहीं करना है and उसको अच्छे से मैंने one side का मेरा अच्छे से blend कर लिया है आपको ऐसे half circular motion में अपने inner corner से लेके crease area तक अच्छे से उसको blend करना है ठीक है जैसे मैं कर रही हूं अभी and मुझे लगता है मैंने जितना amount किया था वो अच्छे से blend हो गया है अपने eyes पे and उसके बाद मैंने एक humid eye का और एक palette है मेरे पास उसमें से एक peachy kind of color लोगी मतलब coral peachy kind of color and इसको मैं अभी दिखा रही हूं आपको humid eye का eyeshadow palette है उसे वहाँ पे मैंने वहाँ पे जो color दिखाया ना side में मैंने यहाँ पे mention किया है this one गोलके वह वाला color में ले रही हूँ and पहले मैं क्या करूँगी उसको अच्छे से place करूँगी फिर उसको अच्छे से blend करूँगी याद रखिए blending बहुत ही important है जब तक आप desired color ना पाएं तब तक आपको blend करना ज़रूरी है अगर आप चाते हैं तो next में कोई dramatic makeup look आपके लिए create ज़रूर करूँगी अभी मेरा सब कुछ अच्छे से blend हो गया है अप लोग देख पा रहे होंगी मेरा eyes में एक अच्छा सा color आपको दिख पा रहा होगा उसके बाद में अभी मेरा mascara की बारी है यहाँ पर मैं blue heaven का waterproof mascara ले रही हूँ एंड उसको अच्छे से अपने lashes पर लगा लूँगी मैं fake lashes यूज नहीं करती हूँ एंड उसके बाद उससे ही मैं क्या करूँगी अपने eyebrows को fill कर लूँगी क्योंकि मेरा eyebrow pencil जो है मुझे मिल नहीं रहा था इसलिए मैंने इससे ही काम चला दिया है आपका eyebrow जितना भी थिक हो इसको यूज करना बहुत ही ज़रूर है या फिर eyebrow pencil या फिर यह mascara आप इससे काम तो चला ही सकते हैं मैंने यहां पर इससे काम चला दिया है अभी आप लोगों को दिख पा रहा होगा कि मेरे पहले के eyebrows में अभी के eyebrows में आपको difference पता चल रहा होगा एंड मैंने इसको अच्छे से लगा लिया है अभी मैं ले रहे हूँ मेरे आइशाडव पार सारी हाइलाइटर ब्रिक फ्रॉम सीवाना कलर्स एंड उसमें उसमें से एक light कलर का shade है मतलब silver kind of color जो की हाइलाइटर ही कलिये विल्कुल perfect है उसमें अपने nose पे मतलब breeze of the nose and chin में and above the lips यह सब यहां पे सब अपलाई कर लूँगी and अपने brow bone के उपर भी उसको नहीं भूलूँगी यह कि वो भी बहुत ही मतलब highlighting जगा है and उसके बाद अपने मतलब अपने chicks पे यह जो blue sorry chick पे यह जो pink color है pink and peachy kind of color है उसको apply कर लूँगी मेरे पास fan brush नहीं है बट मैं अपने powder brush ते ही काम चला रही हूँ and आपको एक बहुती pinky peachy kind of color आपको दिख्या होगा मेरे chick पे and वो भी बहुती अच्छा color है and यहां पे मेले रही हूँ wet and wild का single eyeshadow palette चोकी in shade golden है and इसको मैं अपने eyes के inner corners में apply करूँगी and अपने lower waterline पे भी apply करूँगी इससे हमारा eyes बहुती जदा brighten up होगा and हमारे eyes को एक desired मतला बहुती precision सा look देगा and हमारे eyes को बहुती अच्छा look देगा आप लोग देख पा रहे हैं कि इसे भी ऐसे ही place करना है and उसके बाद blend करना है आपको every eyeshadow को अच्छी से blend करना है to get that desired look and यह बहुती अच्छा eyeshadow palette है यह पूरा gel kind of है and अभी काजल की बार ही है मैं अपनी काजल को भी थोड़ा थिक सा draw करूँगी क्यूंकि मैंने कोई heavy eye makeup किया नहीं है and काजल ही हमारे eyes को और ज्यादा brighten up करेगा and एक अच्छा look देगा आप लोग देख पा रहे होंगे मैंने कैसे काजल लगा है and यह स्टेक वकी का काजल and इसको एक brush के help से मैं इसको थोड़ा सा smudge कर लूँगी smudge करने से अपना मतलब हमारा eyes और थोड़ा ज्यादा बड़ा दिखिएगा and बहुत ही अच्छा look आएगा आपका and आप इसको मतलब finger के help से भी अच्छे से blend कर सकते हैं मैंने इसको अच्छे से सब कुछ blend कर लिया है उसके बाद मैं यहाँ पे अपने compact लेके उसको set कर लूँगी क्य उसके क्या होगा मैं जो liquid lipstick लगाऊंगी उसका color अच्छे से आएगा and पहले मैं क्या करूँगी एक X सा अपने chin के ऊपर बना लूँगी and lips के ऊपर एक X सा बना लूँगी and पुरा lining कर दूँगी अपने lips को and उसके बाद जो gap होगा उसको fill up कर लूँगी and यह देखिए मेरा lining मतलब lining भी ठीक से हो गया है and मैंने अच्छे से यह color लगा लिया है यह lipstick है from Amsterdam brand from Steakworky sorry from purple.com and मैं सबका link दे दूँगी आप check जरूर कर लेना यह kind of बहुत ही अच्छा pinky सा color है मुझे यह color बहुत ही अच्छा लगता है and festive makeup look के लिए भी बहुत ही अच्छा एक है red color तो हम हमेशा लगाते हैं and यह मेरा makeup complete हो गया है and अभी मैं एक बिंदी लगाऊंगी and सिंदूर लगाऊंगी क्योंकि सिंदूर के बिना festive makeup तो complete नहीं है and मैंने थोड़ा बड़ा साइस का बिंदी लगाने का सुच था but मेरे पास available नहीं था and इसलिए मैं इसे ही काम चला रही हूँ and मैं यहाँ पे red color का सिंदूर यूज़ कर ले हूँ and यह मैरे wash की हुए hair है यह भी dry हो गया है पूरा and इसके बाद मैं makeup fixer यूज़ कर रही हूँ अपने face के makeup को long lasting बनाने के लिए and मैंने उसको अपने घर पे ही बनाया है and उसको 5 मिन के लिए भी छोड़ दूँगी makeup fixer को ताकि यह पूरा dry हो जाए and मेरा makeup मेरे face पे stick हो जाए and long lasting बन जाए and यह पूरा set हो गया है मेरा makeup आप ऐसे makeup करोगे तो आपका makeup 5-6 hour के लिए पूरा अपने face पे stick हो जाएगा and यह long lasting भी होगा and यह है मेरा final look hope यह आप लोगों को अच्छा लगे मेरा look आप इसको recreate जरूर करें and मुझे comment section में comment करके जरूर बताए hope यह makeup look and यह वीडियो आप लोगों पसंद आए अगर यह पसंद आया तो like जरूर करना है मेरे चैनल को subscribe भी जरूर करना है